हलो एफ्रिवान दिस इस रुपाली आप सभी का स्वागत है एस्पारिंग टीचर्स में सो वेरी गुड मॉर्निंग तो एक बारी कॉमेंट्स में बताएंगी कि येस माम क्लियर है इस सेशन के अंदर हम लोग डिस्कस करेंगे बीएट सेकिंड यर का सब्जेक्ट बीएट सेकिंड यर देखो फॉस्ट यर भी करा रही हूँ और बीएट सेकिंड यर का ये सेकिंड सब्जेक्ट है ठीक है सब्जेक्ट नमबर टू है असस्मेंट फॉल लर्निंग इसका आप लोगों का प्लेलिस्ट बना हुआ है कुछ सेशन आप लोगों को मिल जाएंगे प्लेलिस्ट के अंदर आप लोग चेक आउट कर सकते हैं आज का टॉपिक रहेगा वाट इस एवेलिवेशन मुल्यांकन क्या होता है आप बताएंगे हमने यह देखें असस्मेंट के बारे में समझा था कि आकलान क्या है और आज के सेशन के अंदर मुल्यांकन को समझेंगे जुदने भी स्टूडिंस यहां पर करेक्ट हो चुके हैं अट लीस्ट सबसे पहले तो शेयर कर दें क्लास को जिस भी एर का, suppose B2nd year का maximum share है तो B2nd year के classes continue रहेंगे और अगर 1st year के students ज़्यादा share करेंगे तो उनके classes continue रहेंगे यह आप लोग क्यों आप लोग decide करेंगे तो classes को अपने friends के साथ सबी WhatsApp ग्रुप पर अपने share जरूर कीजिए टेली ग्राम पर जो जो भी आप लोगों का ग्रुप है ठीक, क्लास को शेयर जल्दी से कर दीज़े आज का टॉपिक इंपॉर्टेंट है कि Evaluation क्या होता है बाकी आप सभी को B.A. Second Year के बाच के बारे में पता ही है कि आपको इसके इंदर Live Recorded Classes, Class का PDF, Complete PDF, Bilingual Classes रहेंगे Hindi English Both, PYQ Paper और यह आप लोगों का जो ओफर था यह extend करके आप लोगों का मार्च में भी चल रहा है तो आप लोग इसका ओफर का फाइदा उठा सकते हैं यह जो बाच है आप लोगों का इसके अंदर भी आप लोगों को important questions प्रोवाइट किये जाएंगे April के अंदर में सारे batches को wind up कर दूँगी, complete कर दूँगी जिसे कि आप लोगों के पास कम से कम एक महीना हो पूरा कि हम लोग अपना preparation ये revision कर सकें तो इस batch के अंदर आप लोग ले सकते हैं, enrollment करा सकते हैं जिसको भी कराना हो तो इस number पर whatsapp कर दीजेगा बाकी आप लोग direct enrollment ले सकते हैं, download कीजे Aspiring Teachers 2.0 application इस course के अंदर 6 subjects जो आपके common subjects हैं वो आप लोगों कराए जाएंगे 6 subjects का ये course रहेगा आपका ठीक, comments के अंदर बने रहे हैं, सभी के सभी at least पता चलता रहे हैं कि सभी students active हैं मेरे साथ ओके, clear, चलिए आगे बढ़ते हैं, evaluation इसी तरह से मैं आपको course में पढ़ाऊंगी कि content भी आप लोग के सामने होगा, आप लोग खुद भी पढ़ सकेंगे और समझ भी सकेंगे तो देखें यहाँ पर evaluation क्या है अगर हम लोग मुल्यांकन की बात करें कि क्या होता है मुल्यांकन हमने यहाँ पर इससे पहले एक term पड़ी थी आकलन और एक term पड़ी थी मापन जब हम लोग इन दोनों को जोड देते हैं तो हमें क्या मिलता है मुल्यांकन मिलता है यह मैं आपको समझा चुकी हूँ ठीक है यह आप लोगो clear होगा जब हम लोग आकलन और मापन को जोड देते हैं तो मैं मुल्यांकन मिलता है तो यह एक systematic process है जिसके अंदर आपके जो educational objectives हैं उनको achieve किया जाता है suppose मेरे educational objective है कि मैं आप लोगों को यह course पढ़ाऊं और इस course को पढ़ाने के बाद ठीक है आप लोग अच्छे से अच्छे marks अचीव कर सको 85% अचीव कर सको 90% अचीव कर सको तो यह सभी का objective है इस course का objective है यह तो मैं अपना educational objective को अचीव करना चाती हूँ इसलिए यह systematic way में आप लोगों के साथ पूरा classes चलेंगे अगर other words में हम लोग बात करें तो यह एक process है जिसमें हम लोग judge करते हैं कि whether the quantity or quality can be measure or acceptable क्योंकि एक मुल्यांकन ऐसी प्रक्रिया है जिसके अंदर दोनों ही चीज़ें आपकी quantity भी और quality भी बच्चे की चेक की जाती है और last मैं आपको इनी के basis पर judgment या decision provide किया जाता है समझ में आ गया clear हुआ comments आपके नहीं आ रहे है comments के अंदर बने रही है जर भी पता चलेगा कि you are active ठीक है तो यहाँ पर जो मुल्यांकन की प्रक्रिया होती है वो quantitative भी होती है और qualitative भी होती है जिसे की बच्चे के बारे में हर एक aspect का पता चल सके इसकी characteristics क्या क्या है आप लोग इस तरीके से paper के अंदर flow charts बना सकते हैं इस तरीके से आप लोग paper में flow charts का इस्तेमाल कर सकते हैं कि जैसे की characteristics आपको लिखनी हो तो आप लोग यहाँ से एसे flow charts बना कर फिर उसको explain कर सकते हैं तो evaluation क्या करता है बच्चे को अंत में feedback प्रवाइड करता है प्रतिक्रिया प्रदान करता है यह प्रतिपुष्टि प्रदान करता है कि बच्चे का overall performance कैसी रही है जब हमें यहाँ से overall performance के बारे में पता चलेगा तो हमें motivation मिलेगा यह उन लक्षे को प्राप्त करने के लिए प्रेरित करता है कि हमारा यह लक्षे है हमें इसको achieve करना है तो वह हमें motivate करेगा gives a judgment यह आप लोगों को नेड़ने देने में मदद करेगा कि आप लोग इस class के अंदर pass हो या फिर fail हो तो यह आप लोगों को judgment भी provide करता है it provides remedial measure remedial measure का मतलब होते है उपचरात्मक उपाय प्रदान करता है कि अगर कहीं पर गल्तियां है तो हम उसको सुधार कैसे कर सकते हैं उसको remedy कैसे दे सकते हैं बच्चे के अंदर क्योंकि ultimately सुधार लाना है तो उसके remedial measures भी provide करते हैं उपचार भी प्रदान करता है यह educational decision making में आपको बताया है कि evaluation अंत में होगा और अंत में आप लोगों को क्या मिलता है निर्ने मिलता है कि आप लोगों का काम कैसा हुआ सैशिक निर्ने लेने में मदद करेगा educational decision making में help करेगा build good study habits यह आप लोगों के अंदर एक study habits को अच्छे से build करता है कि जब आप लोगों motivation मिलेगा कि अच्छा हम अच्छा कर रहे हैं कि हम लोग यह काम कर रहे हैं तो वह आप लोगों को एक study habits आप motivate होगे और आपके अंदर एक study habits develop होंगी काम को करने की आप पढ़ने की कोशिश करोगे और यह teachers को भी help करता है कि वो उनी बेसिस पर बच्चे के लिए activities को plan कर सके समझ माया? clear हुआ? clear है आप सभी को यह कि evaluation की खासियत क्या है? देखो paper में पूरा question आता है what is evaluation? उसकी needs and importance को describe कर दो उसकी characteristics को describe कर दो क्या क्या है? यह उनकी types को describe कर दो यह फिर उनकी approaches को describe कर दो किसे भी type का question आ सकता है आपके paper में तो हर एक चीज पढ़ कर जाईए पहले से ही पहले is that fine? समझ में आ गया? great अब देखो इसकी जरुरत क्या है? इस हमें evaluation की क्यों जरुरत है? यह flowchart साब बनाओ, paper में आपको खुद लगेगा कि हमने खुदी answer को बहुत अच्छे से present किया है यह जो evaluation होता है यह हमारे classroom के objectives को fulfill करता है यह हमने अभी पढ़ा कि जो भी कक्षा का या एक teacher का, एक बच्चे का या education का जो भी objective है उसको पूरा करने के लिए मदद करता है जहां पर बच्चे को learning difficulties हो रही है कठिनाईयां आ रही हैं सीखने में उनका निदान करेगा उनको diagnose करेगा उनको पहचानेगा कि कहां पर गलतियां हो रही है हम उसको सुधार करें ठीक है? Prepare reports for pupil progress अब देखो एक बच्चा यहां से first term के अंदर ये था 50% पर दिरी दिरे उसको remedies प्रोवाइड करी उसको उप्चार दिये उसके अंदर यहां पर motivation दिया उसको बताया कि यहां पर ये गलतियां है दिरी दिरे वो second term में आकर वो 70% पर पहुँच गया तो भही आपे pupil की progress हो रही है उस बच्चे का progress हुआ है वो report भी prepare करता है इसलिए important है students को assist करेगा कि उनकी problem कहां पर है हम उसको कैसे सही ये सुधार कर सकते हैं उस चीट से भी मदद करता है और बच्चे को नए नए experiences, learning experience सीखने में भी मदद करता है नए अनुभव जो हैं सीखने के लिए उनको तत पढ़ता रखता है means उनको सीखने के लिए प्रचाहिद करेगा समझ में आ रहा है clear हो रही है classes everything is fine देखो evaluation के कुछ खास principle भी होते हैं नियम भी होते हैं तो देखो जो भी टेकनीक्स यूज की जाती हैं यह पूरा full-fledged question है जो एक ही बारी में आपको 16 नंबर में पूछा जाएगा और हमें किस तरह से attempt करना है टेकनीकों का चयन किया जाता है कि टेकनीक शुट बे सेलेक्टिड अकॉर्डिंग टूपरपस हमारा जो भी परपस है उसके according teacher चाहे वो पढ़ाने में methods को use करे यह वो किस तरह से बच्चे को पढ़ाईगी किस तरह से करेगी उनके accordingly वो टेकनीक्स या methods को चूज कर सकती है यह अपने आप में अंत नहीं है पर यह एक अंत तक लेके जाता है यह जो प्रक्रिया होते हैं हम लोग decision या judgment जो हम provide करते हैं बच्चे को वो अंत में ही तो करेंगे आपने कोई performance कर दी आपने अपने test दे दिया तो test देने के बाद ही तो आपको result मिलेगा ना तो यह वही बता रहा है Very good morning Very very good morning Clear है Comprehensive evaluation requires a variety of techniques हम जो बच्चे का एक व्यापक मुल्यांकन करते हैं तो उसमें काफी सारी टेक्नीकों का इस्तिमाल किया जाता है different techniques को use किया जाता है बच्चे से relatedly हम लोग किस तरह से कौन कौन सी तक्नीके इस्तिमाल कर सकते हैं वो सारी चीजे वो use करते हैं ठीक और यह awareness भी help करता है means जागरूप करने में बच्चे की कमी कहाँ पर है उसको भी aware करेगा कि यहाँ पर यह कमी होई उसको सुधार ऐसे किया जा सकता है तो यह awareness भी फैलाता है देखो यह approach क्या क्या जती है evaluation की या फिर मुल्यांकन के दृष्टी कोन क्या क्या है पहला कि आप लोगों का objective फिल्फिल करता है तो यह objective based हो गया कि determine करेगा degree to which educational objectives are achieved कि हमने किस हद तक अपने objectives अपने educational objective को achieve या फिर हासिल किया है तो यह आपका objective based हो गया ठीक समझ में आ गया next is decision based focus on decision made during development and improvement with large scope and multiple levels जैसे decision based होता है तो यह focus करेगा उन decisions पर कि हमें जैसे development करानी है improvement करानी है तो किस level तक हम लोग achieve कर सकते हैं उन decisions में help करेगा यह ठीक है समझ में आ गया next is value based it is not only concerned with goals but also whether the goals are worth achieving means यह ना केवल लक्षों के साथ संबंदिद है लेकिन यह है भी कि क्या लक्षे को प्राप्त करने के लायक है यह नहीं है तो वो value based उसका value क्या बनेगा उस goals को achieve करना समझ में आगे कि उसके value क्या है हमारी yes daily class होती है आप daily class attend कर सकते हैं next is naturalistic approach organize evaluation around the participants key concern and issues naturalistic approach क्या करता है कि यहां पर एक नेचुरल है नेचुरल जैसे कि वो organize करेगा यहां पर कि किस टाइप के issue आ रहा है उसको हमें concern मतलब कि उसको कैसे solve करना है तो यह data को collect करके qualitative मनलब कि observe करेगा interview यह सारे क्या हैं अप्रोचिज हैं जैसे कि हमारे evaluation करते हैं बच्चे के बारे में जानकारी यह मुल्यांकर निकाल रहे हैं तो इन अप्रोच को हम लोग use कर सकते हैं बच्चे को observe कर सकता है interview ले सकते हैं तो यह सारे हो रहा है या fail हो रहा है तो आपका formative हो गया ठीक है जो हम लोग किसी भी प्रक्रिया के दोरान कर रहे हैं तो वो formative की category में आता है और अगर summative evaluation की बात करें तो summative का मतलब यही है कि जो अंत में लिया जाता है means at the end of the procedure at the end of the process किसे भी प्रक्रिया के अंत में जो लिया जाएगा या किया जाएगा वो आपका summative की category के अंदर आएगा यह फिर योगात्मक मुल्यांकन के अंदर आएगा योगात्मक मुल्यांकन के अंदर कंसीडर किया जाएगा ठीक है clear हो गया आप लोगों का समझ में आ गया अब देखो यह पूरा full-fledged question था कि approaches क्या है types क्या है principles characteristics needs evaluation यह पूरा जोतना भी मैंने आपको 15 मिंट में समझाया यह आप लोगों का 16 नंबर का question आपके paper में आपको देख सकता है इस तरह किसे preparation कीजे कि आप लोगों को समझ में आए क्या चीज़ किस में लिखनी है मैं उसी तरह से आप लोगों को पढ़ा रही हूँ बाकी course में भी आप लोगों को detailed यहां से 16 नंबर में कितना लिखना है वो चीज़ बताई जाएगी तो आप लोग course में जो भी interested हों वो enrollment ले सकता है इस course के अंदर अभी discount चल रहा है 45% का ठीक 45% का discount इस course पर अभी भी चल रहा है तो आप लोग इस course के अंदर enrollment ले सकते हैं समझ में आ गया वहाँ पर आपको देखनी की जरूद नहीं पड़ेगी एक ही जगा unit wise आप लोगो हर एक subject का content PDF सब चीज मिल जाएगी important question पी वाई क्यू पेपर्स, classes, class का PDF सारी चीज़ है ठीक, main important चीज़ होती है concept की clarity, जिस भी teacher से आप लोगो concept की clarity मिल रही है उस teacher को मत छोड़ना, सीधी बात है, क्योंकि आप लोग अगर रट्टा मार के जाओगे paper में इतना ही लिख पाओगे, concept को clear कर लोगे, बहुत कुछ लिख दोगे, तो मेरा funda यही रहता है, ठीक, बाक या notification के लिए जिसको नहीं मिल रही हो, telegram का link आपको description में दिया हुआ है, aspiring teachers की name से telegram channel है, thank you everyone, thank you so much